हेलो स्टुडेंट्स, वेल्कम टू इज स्टेडिस, आसा कुच्छी समस्ते भुलत थिवो ओ इंट्रेंस एग्जाम्पायन प्रिपेरेशन जोर्ष्वरे चलाई थिवो आजीरो क्लास रे, आमें नमरो लास्ट ये जो सी स्टी एग्जाम हीतला, तारो साथ तरहीक दिनोर एग्जाम रो टेकेंड सिटिंग रो कोश्यन डिसकोसन करिवा, ओल्रेडी आमें फास्ट पाट रे, फुडेटा कोश्यन डिसकोसन क्लेट कर दी जो, आजी अव जो बाकी तारो टाकु एग क्लास रे, जी डिसकोसन करिवा, ओके, तो चालो डेरिग नमकरीकी आजीरो डिसकोसन स्टाट करिवा, आजीरो फॉस्ट कोश्यन करना छी देखो, पॉस्चिन नमबर 131, करना छी देखो, दा प्रोबाबिलिटी ओप गेटिंग दा सम एज ए प्राइन न फेवरेबुल इवेंट इक कोणकोण ही जी बो, तो टेकोण कोई ची सम एज ए प्राइम नमबर, बने कोण जो प्यार ता सी बो, तांकरो सम टा गोटेकोण प्राइम नमबर हो, तो देखो, एथरे कोणे गोला आमे कोणकोण हे परिवा, 11, याको जो दीमो आड कोची, तू हे परिवा, 13 हे परिवानी, next, 14 हे परिवा, आउकण हे परिवा, ना, 16 हे परिवा, ओके, आउकण कोण ओडर प्यार हे परिवा, देखो, टू रे, तू रे कले है असला, 21, ता पराइस जी बो, 23, correct, ता पराइस जी बो, 25, ओके, similarly, जोदे मूँ 3 को नेकी ना, ओडर प तुमरो, 3, 4, यति की होब, 3, 3, 3, 5, सोबुरे से गोड़े, जेति की बितां करो, सम्ता सिब, से पराइम नंबर होगा, यति कोंपोजिट नंबर होगा, सिमिलारी देखो, एब जोदी मूँ 4 कुनिये, तो कणहे ला, इट विल बी, 4, 1, 4, 2, 9, 4, 3, 4, 4, 4, 5, 4, 6, रे काण प्राइम नंबर होगा, से गोड़नाखो, से गोड़नाखो, जी यति की बितां करें, चेटे काण नंध्यें, खोंपोजिट नंबर देखो, 6 रे कणहें जिखो, 6, 1, आओ, 6, 5, करेक्ट, तो देखो, तो नंबर प्रोबाबिलिटी ऊफ ए, कोण जिखो ला, तो इन उफ ए by sample space n of e केते है अचिला n of e अचिला 15 divided by sample space केते है चिला 36 तो याको कले है अचिला तमरो 3 5 आउटरे कले है अचिला 1 2 तो तमरो probability केते है चिला 5 by 12 तो question number 131 रो कोठी हो चिला 5 option number B will be the correct answer क्लियर ना समझते next question को मूब कोरूची moving to next question कोणदे चिला तो what is the maximum number of this what is the maximum number of distinct root a quadratic equation can have, कोट a quadratic equation रो maximum केते distinct root है परिवो ना दीडा so question number 132 रो option number C will be the correct answer ना moving to next question next question कोणदे चिला तो how many distinct real roots are there of the equation x square minus 6x plus 5 equals to 0 जेहे तो एटा गुटे quadratic equation रो तो तो तर केते distinct real root है रो ना दीडा so question number 133 रो option number C will be the correct answer moving to next question next question कोणदे चिला तो देखो in which of the following interval k lies so that the equation k x square minus 8x plus k equals to 0 possesses the real solution तो देखो real solution पाई तमारो condition कोणदे ला जोदी d रो भेलू डा greater than equals to 0 हुए जबी आपकोण कोई परिवा ना से quadratic equation रो जहाभी solution है सिबा सेगुड है रियल है सिबा तो देखो d रो formula कोणदे ला d equals to b square minus 4ac correct तो d रो कोणदे गला देखो b square जागर है सिबा 64 minus minus 4k square greater than equals to 0 that implies minus 4k square greater than minus 64 minus टे multiply कर ले तमारो inequality sign change है जिबा तो कोणदे ला 4k square greater than equals to 64 that implies तमारो k square equals to कोणदे गला ना k square is less than equals to 16 that implies k is less than equals to plus minus 4 ता मने कोण तमारो k रो value टा minus 4 आओ plus 4 भीत्रे लाइ कोड़ ची तो देखो एटी तमारो equal sign ना ची माने को interval अब close interval तो लुक्राइदे फटी open interval वी तमारो option ने दीची किन्टो आमारो sign टाकोण ची strict inequality ने अमे जाने ची कोण strict inequality है ले तमारो open interval है आओ ज़दी तमारो strict inequality ना हुए तेबेचेटा कोण ही ताइना तमारो slag inequality जो दी हुए तेबेचेटा कोण ही ताइना तमारो बने जो close bracket ही ताइए तो अमारो कोण slag inequality है तो question number 134 ओ option number d will be the correct answer correct बुझा पूर ला समाज तोंको now moving to next question next question कोणाची देखो maximum value of the expression this one यारो maximum value केते हो बोबली पचेर छी तो आमें कोण जान चो y max equals to कोण मूतला ना तमारो b square minus 4ac divided by केते ना तमारो minus 4a correct simply समस्ते एठरे a b c काण रिवो a b c काण ला परे एठरे value put कर रिवो जेती क्या सिबो this will be the required answer समस्ते मुते comment section रे question number 135 रो answer केते हैसला लेखी की जाने बो okay now moving to next question next question कोण देखो question number 136 if the root of the quadratic equation ax square plus bx plus 6 equals to 0r minus 3 and minus 2 then the value of b is b रो value केते होबो तो एकोण कोई ची देखो तमारो जो equation देची ax square plus bx plus c equals to 0 जो उटा ची एथरे कोण minus 3 तारो गोटे solution माने कोण definitely एटा quadratic equation को satisfy कोई रिवो तो आम एकोण ना x जागर केते पूट कोई रिवा minus 3 तो आटे केते ही गला तमारो 9a minus 3b plus c equals to 0 करेक्ट नेक्स देखो आउ कोण पोखे बा आउट solution केते दीची minus 2 तामने कोण minus 2 टा भी equation को satisfy करी वो तो minus 2 पूट कोले केते ही गला this will become केते न 4a minus 2b plus 6 equals to 0 आमको कोण बस दीटा अन्नों ओछी दीटा equation ओछी याको solve करी कि बस बी रो भेलू कड़े है रोशी आमको कॉण बी रो भेलू ही पचारी ची सिए तो देखो याको अडिके simplify करी लेके ले कोण ही गला 3a minus b प्लस ओके एतरी c ओछी ना 6 ओछी सोरी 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 मूँ सी लेकी देले एड़ा 6 ओछी ओके 3a minus b plus 2 equals to 0 करेक्ट एटा ही गला तमरो केते 2a minus b minus b plus 3 equals to 0 आमको याको solve कर देखो तो चलो एड़ा को इक्वेल को दूची सोधिर काना बीड़ा आरा इसी रिभार जीवो तो करने ला इतरे केते 2 multiply करिया को होबो तोड़ा केते एसला तमरो 6a minus 2b plus 4 equals to 0 एड़ा केते एड़ा तमरो 1st equation एड़ा आसला तमरो 2nd equation 2nd equation एक्वेशन केते multiply करिया को होबो 3 multiply करिया केते एसला this will become 6a minus 3b plus 9 equals to 0 तो देखो एटी minus plus minus तो एटा को लेक्वाण हेगला एटा तमरो cancel हेगला तो एटा एसला तमरो b equals to 5 कुट योची देखो तो question number 136 रो option number d will be the correct answer okay now moving to next question next question को देखो question number 137 if a and b are two set such that a cross b equals to 5 then which of the following must be true तो a cross b रो 5 मने कौन तमरो को गोटे set रे तमरो elements कीछे ना थिवो इधर तमरो a रे ना थिवो कि बाब b रे ना थिवो otherwise कौन a रे भी ना थिवो कि b रे ना थिवो तरो कि ना कौन हेजिवा ना तर करेक्ट आंसर हेजिवो a equals to 5 and or or b equals to 5 so question number 137 रो option number d will be the correct answer okay now moving to next question next question कोन दीछी question number 138 let a and b are the two set with b रो काडिनलिटी केते दीछी if there are 4096 relation from a to b then a रो काडिनलिटी केतागोवली कचेची तो देखो धरा जो आमे काण जाण चू a रो काडिनलिटी let suppose m b रो काडिनलिटी let suppose n then number of number of relations काण हुदला 2 to the power m n करेक्ट तो आमको एटी question डे according to question आमको काण गीवेन नोची देखो 2 रो काडिनलिटी से दीदीछी 3 तो काण हेला let suppose a रो काडिनलिटी मुँ आजिम करूछी x टाओ छी तो एटे काण हे जीबो 2 to the power 3x equals to 4096 correct 4096 को best 2 रे लेखेले काण हे जीबो this will be 2 to the power 12 correct that implies 3x equals to 12 x रो बेलु केते शिबला ना 4 आमको से x मने को बिरो काडिनलिटी सोरी a रो काडिनलिटी आजिला which implies a रो काडिनलिटी equals to 4 so question number 138 रो option number b will be the correct answer clear moving to next question question number 139 कोन देशी देखा रेकर सिरीज गिप्स दा एक्परेशन अटा कहरा एक्परेशन देथा है ना तमरो inverse trigonometry function so question number 139 रो option number c will be the correct answer moving to next question next question कोन देची the series 1 plus 1 by 2 plus 1 by 4 plus 1 by 8 up to infinite is a कोन ही जबना तमरो it converges so question number 140 रो option number a will be the correct answer moving to next question next question कोन देची रखा the sick question number 149 the sequence n plus 1 by n is a एड़कोटे कोन तमरो decreasing 1 so question number 141 रो option number b will be the correct answer okay next कोन देची रखा limiting value of the sequence sn where sn equals to 1 plus 1 by n to the power n is कोन ना तमरो question number 142 रो option number b will be the correct answer clear limiting value केते है शिला ना e now moving to next question next question कोन देची question number 143 if a and b are mutually exclusive event then probability of a intersection b केते ही जिवो देखो mutually exclusive event मने कोन a intersection b equals to केते ना तमरो 5 तो तार प्रोबाबाबिलीटी काड़ी ले केते है शिवो ना it will be 0 so question number 143 रो option number a will be the correct answer clear moving to next question question number 144 कोन देची if n of a equals to 38 n of b equals to 42 n of a union b equals to 60 then n of a intersection b केते हो बबली आमे कोन जाने छो n of a union b equals to n of a plus n of b minus n of a intersection b correct n of a union b केते देची बस value पूट कर दियो 60 एटा हैसला तमरो 38 plus 42 minus n of a intersection b question याम को कोन n of a intersection b पो चलिची that implies n of a intersection b केते हैसला जीवना तमरो it will be 20 okay so question number 144 option number कोड आची option number d will be the correct answer okay moving to next question next question कांची question number 145 the middle term of the series arranged in ascending or descending order is called तकू को जाइठायना medium so question number 145 option number b will be the correct answer moving to next question next question कांची देखो what is the average of the median of set this one and mod of the set एथी की तो देखो यारो जो दिम्हामे median करीवा first कांच करीवा 8 अकची आपकवा में ascending order लेखेची कांची जीवना 1, 2, 3, 6, 7, 8, 9 करेक्ट तो यारो median करीवा केते हैं जीवा तमरो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 7 माने 7 प्लस 1 बाई 2 माने 4th position जोटा आची 4th position केते हैं जीवाची न 6 तो यारो median आची गोला median आची गोला केते हैं 6 next कोणा ची देखो B B रो आमको काण कड़ी आरो ची Mod B रो Mod केते हैं जीवाची देखो कोटा highest number फ्रिक्वेंसी जीवाची न 8 देखो 3 टाइमस होची 9 तो टाइमस होची तो यारो मीडिय कोणना मोड आशी गोला मोड इकोल्स टू केते आशी लाना तमरो 8 करेक्ट तो स्याम को कुश्यन कोण पचाची अब्रेज अब्रेज मेने कोण 6 प्लस 8 दिभाइड़ बाइ 2 विच इकोल्स टू तमरो केते ही जिबाना इट विल बी 40 तो आशी लाटा कोना 7 तो कुश्यन नमबर 146 रो अप्शन नमबर C विल बी दा करेक्ट आंसर ओके मुविंग तो नेक्स क्वेश्यन कोण दीची देखो अट इस दा वैल्यू अब दा एक्स्प्रेशन गिवन बिलो एक्स्प्रेशन कोण दीची कॉस 1 डिग्री कॉस 2 डिग्री इन्टु कॉस 3 इन्टु कॉस 4 अप्तु कॉस 90 तो समस्ते जाने चु कॉस 90 रो भैल्यू केते 0 तो होल टर्म टा तमरो मल्टिप्लाइ कोले कॉन एस जिवो ना 0 तो कॉस्चन नमबर 147 डो अप्शन नमबर d will be the correct answer okay, moving to next question next question कॉस्चन कॉन दीची टेखो, pi radian is equivalent to pi radian डिग्री रेकोले कॉन ही था ही ना तमर radian डिग्री रेकोले कॉन ही था ही ना तमरu radian डिग्री रेकोले कॉन pi radian equals to 180 degree so question number 148 डो अप्शन नमबर b will be the correct answer next condition question number 149 simplify sin 2a divided by 1 minus cos 2a correct तो देखो यहकोड यह simplify कोरिवा condition sin 2a divided by 1 minus cos 2a तो देखो sin 2a रो formula कोण थिला 2 sin a into cos a divided by 1 minus cos 2a रो कोण हेगला cos square a minus sin square a तो bracket open कर्ला कोण हेगला cos square a plus sin square a correct तो एटा 2 sin a into cos a एज इट इस डिभाइड़ बाइ 1 minus sin square जगर रहे थिले की पारी भी cos square a तो cos square a plus cos square a तो केते हेगला ना 2 cos square a cos square a ठीकोर देखो एटी 2 to cancel हेगला गोटे cos cancel हेगला तो एटा रहीला केते बस sin a by cos a which is equals to cot a उठ यह ची देखो so question number 149 दो option number b will be the correct answer moving to next question आजी रो last question कोण देखो one of the general solution of sin x plus sin 3x equals to sin 2x केते होब बली से पोचर छी तो देखो याको मुखोर ची condition याको बस ठीकर यारेंज कोरी के लिए किदो ची सिम जिनसो sin 3x plus sin x equals to sin 2x sin a plus sin b रो formula समस्ते recall करो कौन देखो लाना तो मरो 2 sin a plus b by 2 into cos a minus b by 2 करेक्ट याको पूट करीवा sin a plus sin a plus sin b तो कौन देखो लाना this will become 2 sin 3x plus x 4x by 2 which is equals to 2x into cos कौन देखो 3x minus x 2x divided by 2 which is equals to x equals to sin 2x okay that implies कौन असला ना एड़ाको राइट लेफ्ट हेंड साइड कुन यासो तो कौन असला 2 sin 2x into cos x minus कौन ना तो मरो कौन केते हैसला ना sin 2x equals to 0 तो देखो यतिरू common केते जाओची common जाओची तो मरो sin 2x into कौन दो हेगोला 2 cos x minus sin okay 2 cos x minus 1 होबना minus 1 equals to 0 that implies कौन लेकी पारीवी sin 2x equals to 0 आउटे कौन 2 cos x minus 1 equals to 0 तो देखो जेते भीड़े sin theta equals to 0 ही थे तारो general solution कौन हुए ना theta equals to तो देखो आउसर इकौल करो when sin theta equals to 0 then the general solution will be theta equals to n pi तो यथि तो मरो theta जागार केते हो छी 2x तो यथि मुकन लेकी पारीवी 2x equals to n pi okay that implies general solution माने कौन x रो भेलू काड़ेवा तो कौन लेना n pi by 2 will be the required answer पोट ये चे देखो so question number 150 रो option number d will be the correct answer okay एठी तमर 2022 रो जत्ते सबु question दिला दीटा जाको चार्ट्रा जाको setting रो दीदिना रो सबु question complete discussion complete हे गला यार जेते सब question पीडिये बुडामु तमानकु टेलीग्राम गुरूप रेव अप्लोड को देची टेलीग्राम गुरूप रो लिंक तमानकु डेस्क्रिप्शन डे मिलीजीब आसा करची आजीरो क्लास्टी समस्तांको भल्लाइक थिबो और helpful मध्यो रोईकिबो तेबे निस्चोई जेनल को सब्सक्राइब करिबो और सांगमानको सब्सक्राइब करिबा सह लाइक्टे मध्यो करिबो Thanks for watching the video